दोस्तों, क्या आपको कुछ दिनों से आपके मुंह का स्वाद बदला बदला सा लग रहा है? जीभ में कड़वापन लगता है और कुछ भी खाते हैं तो वो कसैला सा लगता है? अगर आपका जवाब हाँ में है तो दोस्तों ऐसा महसूस करने वाले आप अकेले नहीं हैं। बहुत से लोगों को ना मुंह का स्वाद कड़वा होना यानी bat taste आना बहुत ही कॉमन बात है। ऐसे में लोग इस स्वाद को ठीक करने के लिए मीठा, नमकीन या फिर कुछ खट्टे पदार्थों का सेवन करते हैं। मुंह का स्वाद कसैला या कड़वा होने के कई सारे रीजंस भी हैं, जैसे दांतों और मसूड़ों की समस्याएं, जीभ से संबंधित कोई प्रॉब्लम हो या ड्राई माउथ के साथ सांसों से संबंधित कोई संक्रमण हो, एसिड रिफ्लक्स की प्रॉब्लम हो, तो इन सारी प्रॉब्लम्स में ना मुंह का कड़वा होना या फिर कसैला होना बहुत कॉमन बात है। मुंह का स्वाद जब बिगड़ जाता है तो कुछ भी खाने पीने में भी स्वादिष्ट नहीं लगता है। तो ऐसे में मैं आपको कुछ होम रेमेडीज़ बताने वाली हूँ। अगर आप इनको ट्राई करेंगे तो आपके मुंह का कसैला और कड़वापन दूर हो जाएगा। ये वीडियो स्पॉन्सर्ड किया है HY Headphones ने। तो यहाँ latest headphones, gaming headphones, gaming earbuds को बाय करने के लिए विजिट करें हमारे अमेज़ॉन स्टोर पे। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जिसमें सबसे पहले आपको नमक के पानी से गरारे करनी है। नमक में मौजूद एंटीसेप्टिक गुण मुंह के बैक्टीरियाज को ख़त्म करते हैं और कड़वाहट को दूर करते हैं। इसीलिए रोज़ाना गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डाल के आपको गरारे करने हैं, इससे मुंह का स्वाद ठीक हो जाएगा। आप इस उपाय को दिन में तीन बार कीजिए। और नेक्स्ट आप सेब के सिरके का इस्तेमाल करें। इसके लिए एक बड़ा चम्मच आपको सेब का सिरका लेना है, ग्लास गर्म पानी लेना है। एक ग्लास पानी में एक बड़ा चम्मच सेब का सिरका मिक्स करें, इसे अच्छी तरह से हिलाएं। चाहें तो इसमें थोड़ा सा शहद भी मिक्स कर लें। ऐसा रोज़ाना दिन में एक बार करके आप इसका सेवन करें, आपके जो मुंह का कड़वाहटपन है वो दूर हो जाएगा। ठीक है। नेक्स्ट आप बेकिंग सोडे का इस्तेमाल करें। दोस्तों, यदि आपके मुंह से काफ़ी ज़्यादा कसैला और कड़वा स्वाद आता है, कुछ भी खा नहीं पी रहे हैं आप, तो ऐसे में थोड़ा सा बेकिंग सोडा लीजिए, इसमें पाँच से छः बूंदे नींबू का रस मिक्स करें। जब आप सुबह में ब्रश कर लें तो इसके बाद में इस पेस्ट से दांतों को साफ़ करें और अपनी जीभ को भी। बेकिंग सोडा मुंह के पीएच लेवल को कंट्रोल करता है। पीएच लेवल बिगड़ने से भी मुंह का स्वाद ख़राब होता है। तो ऐसे में ये प्रॉब्लम हुई हो आपको तो आपकी जो जीभ है उसमें से कड़वापन दूर हो जाएगा। नेक्स्ट नींबू का रस इस्तेमाल करें। गुनगुने पानी में नींबू का रस मिलाकर गार्गल करने से भी आपको इस समस्या से छुटकारा मिलता है, क्योंकि नींबू में मौजूद विटामिन सी मुंह के पीएच लेवल में सुधार करता है और कड़वाहटपन को दूर करता है। और आप हल्दी और नींबू का इस्तेमाल करें। इसके लिए आपको आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नींबू के रस की कुछ बूंदें लेनी है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर में नींबू के रस की कुछ बूंदें मिलाएं। इस गाढ़े से पेस्ट को अपनी जीभ और मुंह के अंदर लगा लें और फिर उसके बाद पाँच से दस मिनट बाद गुनगुने पानी से आप मुंह को धो लें। ऐसा लगभग आपको दिन में दो बार करना है। दो दिन में ही आपका जो जीभ का कड़वाहटपन है वो दूर हो जाएगा।